हेलो बच्चों, तो मैं यहाँ पे दिशा कारिया वापस आपके सामने आई हूँ एक नया बेहतरीन Concept Mapping का सेशन लेके, जहाँ पे चैप्टर नंबर वन जो है nature and significance of management, इसको हम यहाँ पे कवर करेंगे। बहुत ही बेसिक सा चैप्टर है, बट बेसिक सा है इसका मतलब ये नहीं कि एग्जाम में आएगा नहीं, आएगा जरूर। तो बिना कोई देरी के इस Concept Mapping की शुरुआत हम यहाँ पे करते हैं, ठीक है। सबसे पहली चीज जो हम यहाँ पे देखेंगे वो है आपका डेफिनेशन ऑफ मैनेजमेंट। देखिए यहाँ पे अगर मैं मैनेजमेंट की बात करूं तो बहुत सारे different definitions in different book आपको यहाँ पे मिलेंगे। बेस्ट ऑफ द डेफिनेशन जो मुझे लगता है जो आसान एंड सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है वो यहाँ पे गिवन है by none other than F W Taylor, ठीक है। तो यहाँ पे अगर मैं एफ डब्ल्यू टेलर की बात करूं तो एफ डब्ल्यू टेलर के मुताबिक मैनेजमेंट क्या था? मैनेजमेंट यहाँ पे एक ऐसी चीज है जहां पे सारे जो रिसोर्सेज होते हैं। अब देखिए कोई भी बिजनेस को मुझे अगर चालू करना है या कोई भी मुझे अगर कंपनी को चलाना है, रन करना है, तो हर एक कंपनी में, हर एक बिजनेस में लगते हैं बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट रिसोर्सेज। जैसे कि आपको यहाँ पे रॉ मटेरियल लगेगा, ठीक है, उसके अलावा आपको यहाँ पे मशीनरी लग सकती है। मोस्ट इंपॉर्टेंट रिसोर्स जिसको हम कभी नहीं भूल सकते वो है आपका ह्यूमन रिसोर्स। उसके अलावा हर एक बिजनेस में पैसा तो ज़रूर लगता है, एक्सेट्रा, ठीक है। तो हर एक बिजनेस को चलाने के लिए बेटा यहाँ पे बहुत सारे आपको इंपॉर्टेंट रिसोर्सेज लगते हैं। तो मैनेजमेंट का काम क्या होता है कि ये जो सारे रिसोर्सेज है जिनको लेकर हम बिजनेस को चला रहे हैं, इन रिसोर्सेज को ऐसे यूटिलाइज करना, ऐसे यूज करना कि कोई भी कंपनी अपने गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव्स को यहाँ पे बेटा अचीव कर सके। देखिए यही सबसे पहली और इंपॉर्टेंट चीज होती है। हम कहते हैं फंक्शंस ऑफ मैनेजमेंट, मैनेजमेंट करता है planning, organising, staffing, directing, controlling. लेकिन मैनेजमेंट है क्या? मैनेजमेंट हर वो एक्टिविटी है जिसका एक ही काम होता है, कंपनी के गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव्स को अचीव करना। और ये गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव्स को अचीव करने के लिए जितने रिसोर्सेज है उनको डिफरेंट फंक्शंस ऑफ मैनेजमेंट का इस्तेमाल करके, जैसे कि planning, organising, directing and controlling, हमें यहाँ पे हमारे ऑब्जेक्टिव्स अचीव करने होते हैं। अब ऑब्जेक्टिव्स अचीव करने की बात आई तो इस चैप्टर में दो आपको यहाँ पे कंसेप्ट्स दिए गए थे। कौन से दो दिए गए थे? तो एक आपको दिया गया था एफिशिएंसी एंड दूसरा आपको यहाँ पे दिया गया था इफेक्टिवनेस, ठीक है। यहाँ पे बेटा अगर मैं एफिशिएंसी की बात करूं, यहाँ पे अगर मैं एफिशिएंसी की बात करूं तो एफिशिएंसी का काम होता है कोई भी चीज को या कोई भी काम को कम से कम कॉस्ट में यहाँ पे कंप्लीट करना या कॉस्ट मिनिमाइज करना, ठीक है। जैसे मुझे अगर एक शर्ट बनाना है तो वो शर्ट अगर आठ रुपए में बन सकता है तो उस पर दस रुपया खर्च क्यों करे, because यहाँ पे कॉस्ट जितना कम प्रॉफिट उतना ज्यादा। सिमिलरली अगर मैं इफेक्टिवनेस की बात करूं बेटा, इफेक्टिवनेस का मतलब यहाँ पे होता है टाइम पे काम को कंप्लीट करना। ठीक है, अगर मुझे 100 शर्ट्स बनाने हैं एक हफ्ते में तो मैं ये इंश्योर करूं कि एक हफ्ते में मैं अपना टारगेट पूरा करूं। अच्छा मैनेजमेंट वो होता है जो अपने काम में दोनों एफिशिएंसी एंड इफेक्टिवनेस ला पाता है। काम को कम से कम कॉस्ट और कम से कम समय में या सही समय से पूरा करना, यही होता है असली मैनेजमेंट। ठीक है, चलिए अब मैनेजमेंट समझ गए तो जाते हैं कुछ इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ मैनेजमेंट पे। अब मैनेजमेंट की बात करें तो सबसे पहला फीचर या कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ मैनेजमेंट यही है कि मैनेजमेंट एक गोल ओरिएंटेड प्रोसेस है। एक जब मैं कहती हूँ गोल ओरिएंटेड प्रोसेस, उसका मतलब क्या होता है कि all the activities, all the activities of management are directed towards the achievement of goals. Management कोई भी काम करे, वो प्लानिंग करे, ऑर्गेनाइजिंग करे, स्टाफिंग करे, यहाँ पे एफिशिएंसी लाने की कोशिश करे, मैनेजमेंट का हर काम एक ही चीज की तरफ फोकस होता है कि हमें कैसे कंपनी के गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव्स को अचीव करना है। ठीक है, यहाँ पे सेकेंड फीचर ऑफ मैनेजमेंट क्या कहता है कि मैनेजमेंट इज ऑल परवेजिव। ए बेटा, यहाँ पे अगर मैं वर्ड यूज करती हूँ परवेजिव, तो परवेजिव का मतलब क्या होता है? देखो, सबसे पहले जब मैं कहती हूँ परवेजिव, परवेजिव का यहाँ पे मतलब होता है प्रेजेंट एवरीवेयर। ठीक है, तो मैनेजमेंट की अगर बात करें तो छोटे से छोटे या फिर बड़े से बड़े हर ऑर्गेनाइजेशन में मैनेजमेंट प्रेजेंट है। Large organisation, small small organisation, businesses जो प्रॉफिट के लिए होते हैं, इवन अगर कोई एनजीओ है, नॉट फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है, हर जगह पे यहाँ पे मैनेजमेंट मौजूद होता है, प्रेजेंट होता है, तभी हम कहते हैं management is pervasive, present everywhere. ठीक है, उसके बाद यहाँ पे बेटा नेक्स्ट फंक्शन क्या है, तो मैनेजमेंट इज मल्टी डायमेंशनल। ए बेटा यहाँ पे जब मैं कहती हूँ मैनेजमेंट इज मल्टी डायमेंशनल, तो बेटा मल्टी डायमेंशनल का मतलब क्या होता है कि यहाँ पे अगर मैं मैनेजमेंट की बात करूं तो चाहे वो मैनेजमेंट ऑफ वर्क हो, ठीक है, या फिर मैनेजमेंट ऑफ पीपल हो, या फिर मैनेजमेंट ऑफ ऑपरेशंस हो, ये हर एक चीज मैनेजमेंट में आता है। अब काम को मैनेज करना, लोग अपना काम सही से कर रहे हैं क्या, एफिशिएंसी है क्या, इफेक्टिवनेस है क्या, ये मैनेजमेंट है। लोगों को मैनेज करना, सबको काम अलॉट करना, सबको काम बताना, सबका काम के ऊपर नजर रखना, सुपरवाइज करना, ये भी मैनेजमेंट है। ऑपरेशंस की बात करें तो प्रोडक्शन शुरू होने से पूरा प्रोसेस कंप्लीट होके जब तक फाइनल गुड्स नहीं बनता उसको देखना, अगर कोई दिक्कत आई तो उसको करेक्ट करना, ये भी मैनेजमेंट है। So whether it is management of work, people or operations, सारी चीजें बेटा यहाँ पे मैनेजमेंट में आती है। ठीक है, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट फंक्शन क्या है कि management is a continuous process. ए जब मैं कंटीन्यूअस प्रोसेस की बात करती हूँ, मैनेजमेंट तब तक रहता है जब तक ऑर्गेनाइजेशन है। ऐसा नहीं कि आपने एक बार मैनेजमेंट किया, काम सौंप दिया, काम खत्म, नहीं। प्लानिंग से लेके ऑर्गेनाइजिंग से लेके हर एक फंक्शन करते वक्त मैनेजमेंट प्रेजेंट है। आप जब तक गोल अचीव नहीं कर लेते, मैनेजमेंट आपको करना जरूरी है। गोल अचीव कर लिया, नया गोल सेट करोगे, वापस मैनेजमेंट की शुरुआत हो जाएगी। It is a continuous process throughout the life time of the business. ठीक है, उसके बाद हम आगे जाते हैं नेक्स्ट पे, जो कि क्या कहता है कि management is a group activity. बेटा यहाँ पे management is a group activity की अगर बात करूं तो कैसे मैनेजमेंट ग्रुप एक्टिविटी है? यहाँ पे एवरी इंडिविजुअल, ठीक है, यहाँ पे every individual in an organisation, इनको हम कोई ना कोई काम या तो टास्क अलॉट करते हैं और ये सभी लोग मिलके एज अ टीम यहाँ पे कंपनी के गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव्स को अचीव कर सकते हैं। ये देखो, ऐसा नहीं है कि एक व्यक्ति है वो अकेले चीज़ों को मैनेज कर रहा है या अकेले गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव्स को अचीव कर सकेगा, नहीं कर सकेगा। तो मैनेजमेंट यहाँ पे ग्रुप एक्टिविटी है, सबको मिलकर करना है, सबको मिलकर काम करना है, टास्क कंप्लीट करना है, तब जाके कंपनी के ओवरऑल गोल्स अचीव होंगे। नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पे क्या है कि मैनेजमेंट एक डायनामिक फंक्शन है। देखिए, कोई भी बिजनेस एक जगह पे काम करता है जिसको कहते हैं बिजनेस एनवायरनमेंट। ये जगह मतलब क्या, तो बेसिकली बिजनेस की सराउंडिंग्स। ये जो बिजनेस एनवायरनमेंट होता है ये कैसा होता है, डायनामिक। बेटा यहाँ पे डायनामिक का मतलब क्या, तो कॉन्स्टेंटली चेंजिंग। ठीक है, जैसे कि फॉर एग्जांपल मान के चलिए गवर्नमेंट की पॉलिसीज है, कभी भी बदल सकती है, कोई नया कॉम्पिटिटर आ गया, कोई इकोनॉमिक कंडीशन में चेंज हो गया, अचानक से कंट्री में डिप्रेशन आ गया, कभी भी ये बिजनेस एनवायरनमेंट जो है वो बदल सकता है। तो ये बिजनेस एनवायरनमेंट जब बदलता है उसी मुताबिक मैनेजमेंट को भी बदलना होता है। उनको अपने प्लान्स बदलने पड़ सकते हैं, पॉलिसीज रीफ्रेम करनी पड़ सकती है, अपने टारगेट को बदलना पड़ सकता है, प्रोसेसेस को बदलना पड़ सकता है। तो मैनेजमेंट हमेशा डायनामिक है, जब ज़रूरत पड़े चेंजेस के मुताबिक उनको अपना मैनेजमेंट भी बदलना पड़ सकता है। ठीक है, लास्ट यहाँ पे कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है कि ये एक इनटैंजिबल चीज है। इनटैंजिबल का बेटा यहाँ पे मतलब क्या होता है, anything that you can not see और टच। तो बेसिकली मैनेजमेंट की बात करें तो एक तरीके से ये एक स्किल है। कोई व्यक्ति कोई चीज को कितने अच्छे से मैनेज कर सकता है, ये एक स्किल है। आप उसको देख नहीं सकते, आप वो कोई एक फिजिकल एविडेंस नहीं है, या फिर आप कह सकते हो कोई फिजिकल एसेट नहीं है कि आपने उसको परचेस कर लिया, राइट। तो मैनेजमेंट इंटैंजिबल है, you can not see और टच, इसको बस एक्सपीरियंस किया जा सकता है। कोई व्यक्ति कोई काम को कितने अच्छे से मैनेज कर रहा है उससे पता किया जा सकता है, बट यहाँ पे देखा, टच किया, खरीदा नहीं जा सकता। ठीक है, चलिए ये तो हो गए आपके डिफरेंट फीचर्स ऑफ मैनेजमेंट। अब हम जाते हैं to the objectives of management.
देखिए जनरली जब बिजनेस की बात आती है ना तो सबको लगता है या हमें ऐसे पढ़ाया ही जाता है कि बिजनेस का एक ही काम होता है या एक ही ऑब्जेक्टिव होता है, दैट इज अर्निंग प्रॉफिट या मैक्सिमाइजेशन ऑफ प्रॉफिट, जो कि गलत है। देखिए आज की तारीख में अगर कोई भी व्यक्ति बिजनेस करेगा सिर्फ ये सोच के कि मेरे को पैसा कमाना है, मेरे को प्रॉफिट कमाना है, तो उसका बिजनेस नहीं चलेगा। और इसीलिए मैनेजमेंट का सिर्फ एक ऑब्जेक्टिव नहीं होता, मैनेजमेंट का डिफरेंट डिफरेंट लोगों को ध्यान में रखते हुए डिफरेंट ऑब्जेक्टिव्स होता है। जैसे सबसे पहले अगर कोई भी ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव्स की बात करूं, देखिए ये ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव्स जो होते हैं बिजनेस के बेनिफिट, बिजनेस के ग्रोथ, बिजनेस के सर्वाइवल, बिजनेस के फायदे के लिए मॉनेटरी ऑब्जेक्टिव्स होता है। कोई भी बिजनेस की बात करो तो उनका सबसे पहला एम हमेशा होता है सर्वाइव करना मार्केट में जो भी कंपटीशन है उससे। ठीक है कि अगर आप कंपटीशन यहाँ पे देखोगे तो बेटा हर एक फील्ड, हर एक सेक्टर में आज कंपटीशन है। तो पहला एम हमेशा बिजनेस का क्या होता है कि कंपटीशन में मेरे को सर्वाइव करना है, मेरा बिजनेस लॉन्ग टर्म तक चलता रहे, ये हम चाहते हैं। अब मैं लॉन्ग टर्म तक बिजनेस चलाना चाहती हूँ तो बस हर साल कॉस्ट कवर कर रही हूँ उतना चलेगा क्या? नहीं, क्योंकि अगर आपको प्रॉफिट नहीं होगा तो मोटिवेशन कहाँ से आएगा, खर्चे कहाँ से निकालोगे, कहाँ से आपकी अर्निंग होगी। तो as soon as survival objective आपका पूरा होता है, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट हम चीज पे जाते हैं जो कि है प्रॉफिट। मार्केट साइज बढ़ा के, नंबर ऑफ कस्टमर्स बढ़ा के, एडवर्टीजमेंट करके, ज्यादा सेल्स करके हर एक बिजनेस चाहता है कि वो यहाँ पे प्रॉफिट्स अर्न करे। और जैसे प्रॉफिट्स अर्न होना चालू होता है, हम हमेशा चाहते हैं कि हम अपने बिजनेस को और बड़ा करें, ग्रो करें, एक्सपैंड करें, डाइवर्सिफाई करें। तो ये चाहे पैसे कमाना हो, चाहे मार्केट में सर्वाइव करना हो, या अपने बिजनेस को और ग्रो, एक्सपैंड, डाइवर्सिफाई करना हो, ये सारे पॉइंट्स आपके ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव्स में आते हैं जो कहीं ना कहीं बिजनेस की मनी, बिजनेस का ग्रोथ उससे रिलेटेड होता है। बट ये तो बिजनेस अपने लिए करता है। कुछ ऐसी चीजें जो यहाँ पे बिजनेस या तो मैनेजमेंट सोसाइटी के लिए करता है, it is known as social objectives. ठीक है, सोशल ऑब्जेक्टिव्स याद रखना कभी भी for the benefit of the society और इट्स पीपल होता है। क्या होते हैं डिफरेंट मैनेजमेंट के सोशल ऑब्जेक्टिव्स? तो सबसे पहले अगर हम बात करें तो क्वालिटी प्रोडक्ट्स प्रोवाइड करना। अब देखिए यहाँ पे जो भी आपके कस्टमर्स है, जो भी आपके कंज्यूमर्स है, आपको पैसा देके प्रोडक्ट लेते हैं, तो छोटी जिम्मेदारी हर एक बिजनेस की मिनिमम तो जिम्मेदारी होती है कि उनको कम से कम अच्छे क्वालिटी का प्रोडक्ट दे। मिलावट करना, हार्मफुल चीजें ऐड करना, ये बिल्कुल नहीं करना चाहिए। और साथ ही साथ ये प्रोडक्ट्स जो है हो सके तो हमें रीजनेबल प्राइस पे देना है, सो that सभी लोग इसको अफोर्ड कर सके और अपने नीड्स और वांट्स को सेटिस्फाई कर सके। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट सोशल ऑब्जेक्टिव होता है एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी। अब देखिए इंडिया जैसे कंट्री में जहाँ पे इतना ज़्यादा अनएम्प्लॉयमेंट है, बिजनेसेस के पास मौका होता है कि एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज क्रिएट करके कहीं ना कहीं ये अनएम्प्लॉयमेंट कम करना, लोगों को गरीबी से बाहर निकालना, उनके सोशल स्टैंडर्ड्स इंप्रूव करना एंड सो ऑन। तो अगर बिजनेस ये कर सकता है, अगर लेबर इंटेंसिव टेक्निक को यूज करके आप ज़्यादा लोगों को एम्प्लॉय कर सकते हो, करना चाहिए। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्या होता है, तो इकोनॉमिक वेल्थ। अब देखिए बिजनेसेस जो है गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस करते हैं, यही प्रोडक्शन से कहीं ना कहीं कंजम्पशन इंक्रीज होता है, गवर्नमेंट को टैक्सेस मिलते हैं, ओवरऑल कंट्री जो है ऊपर आता है। ठीक है, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज है eco friendly methods of production. कहीं ना कहीं अगर आप पोल्यूशन को कम कर सकते हो, देखो मैं ये नहीं कहती कि आप पोल्यूशन को रोक सकते हो, बट अगर आप पोल्यूशन को कम कर सकते हो, अगर आप eco friendly methods of production, eco friendly technology, raw material, packaging use कर सकते हो, तो ये बिल्कुल आपको करना चाहिए। ठीक है, तो ये तो बिजनेस के ऑब्जेक्टिव्स हो गए या मैनेजमेंट के ऑब्जेक्टिव्स हो गए towards the society and its betterment. But उन लोगों का क्या जो आपके यहाँ पे काम करता है, जो आपके एम्प्लॉयज है, ठीक है, तो यहाँ पे एम्प्लॉयज को लेकर जो भी मैनेजमेंट के ऑब्जेक्टिव्स होते हैं, किसको लेकर बेटा, एम्प्लॉयज को लेकर, उसको हम कहते हैं पर्सनल ऑब्जेक्टिव्स। इसको यहाँ पे ह्यूमन या तो इंडिविजुअल ऑब्जेक्टिव्स भी कहा जाता है, they all are one and the same. अब यहाँ पे अगर पर्सनल ऑब्जेक्टिव्स की बात की जाए तो सबसे पहला ऑब्जेक्टिव होता है उनको एडिक्वेट सैलरी देना। ये जो भी मार्केट में उस पर्टिकुलर स्किल सेट के लिए सैलरी है उनको वो सैलरी देना। एडिक्वेट का मतलब ये नहीं है कि ज़्यादा सैलरी दो, बट मार्केट स्टैंडर्ड के हिसाब से जो वो डिजर्व करते हैं उनको वो देना, एटलीस्ट उतनी सैलरी देना कि वो अपनी बेसिक नेसेसिटीज को पूरा कर सके। ठीक है, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पे होती है गुड वर्किंग कंडीशन। एम्प्लॉय आपके यहाँ पे आता है, घंटों घंटों काम करता है, तो एटलीस्ट अच्छी वर्किंग कंडीशन जैसे प्रॉपर लाइटिंग, वेंटिलेशन, साफ पीने का पानी, ये चीजें उनके पास होनी चाहिए। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज है पीयर रिकॉग्निशन। बेटा यहाँ पे जब मैं पीयर रिकॉग्निशन की बात करती हूँ, इसका मतलब ये होता है कि देखिए एम्प्लॉय आपके यहाँ पे काम कर रहा है, ठीक है, तो उस एम्प्लॉय को बाकी लोग जाने, उसके बारे में लोगों को पता हो, लोग एक दूसरे को जाने, एक दूसरे की रेस्पेक्ट करे, एक दूसरे के काम को पहचाने, दैट इज इंपॉर्टेंट. नेक्स्ट चीज क्या होती है, ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट। देखिए ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट करके हम एम्प्लॉय की स्किल्स को एनहांस कर सकते हैं। ट्रेनिंग देकर ये कोशिश कर सकते हैं कि एम्प्लॉय जो काम कर रहा है उसी काम को और बेहतर तरीके से कर सके। इससे कंपनी का भी फायदा होता है, एम्प्लॉय का भी ग्रोथ होता है, राइट। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज है सोशल रिकॉग्निशन।
ठीक है, जहाँ पे एम्प्लॉय को यहाँ पे सोसाइटी में रिकॉग्नाइज किया जाए, एम्प्लॉय उसकी वैल्यू यहाँ पे आप रिकॉग्नाइज करो। तो ऑल इन ऑल अगर एक मैनेजमेंट की बात करें तो मैनेजमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटीज या ऑब्जेक्टिव्स कंपनी के तरफ होती है, सोसाइटी के तरफ भी होती है और उसके ऑर्गेनाइजेशन में या कंपनी में काम करने वाले एम्प्लॉयज के तरफ भी होती है। तभी यहाँ पे three different types of objectives बनते हैं जो कि है organisational, social and personal objectives. ठीक है, चलिए आगे जाते हैं नेक्स्ट पे जो कि है इंपॉर्टेंस ऑफ मैनेजमेंट। अब देखिए मैनेजमेंट तो हमने देखा, बट ये समझना जरूरी है कि मैनेजमेंट इंपॉर्टेंट क्यों है। सबसे पहली चीज यहाँ पे आती है कि कोई भी मैनेजमेंट एक कंपनी को अपने गोल्स अचीव करने में मदद करता है। आप गोल सेट कर देते हो, ऑब्जेक्टिव सेट कर देते हो, बट वो अचीव कैसे होंगे? तो मैनेजमेंट डिफरेंट फंक्शंस करके, planning, organising, staffing, directing, controlling, coordination, इसको करके ये इंश्योर करते हैं कि कंपनी ने जो गोल्स और ऑब्जेक्टिव्स को सेट किया है वो उसको अचीव भी कर सके। उसके बाद नेक्स्ट चीज आती है एफिशिएंसी को इम्प्रूव करना। मैनेजमेंट जो है वर्कर्स, उनके काम, उसके ऊपर ध्यान देता है, वो सभी काम सही तरीके से करे, यहाँ पे कॉस्ट इंक्रीज ना करे, रिसोर्सेज को वेस्ट ना करे, सही समय पे काम पूरा करे, ये मैनेजमेंट यहाँ पे इंश्योर करता है, राइट। नेक्स्ट चीज यहाँ पे क्या आती है, क्रिएट्स अ डायनामिक ऑर्गेनाइजेशन। देखिए हम सबको पता है कि बिजनेस एनवायरनमेंट डायनामिक है, वो कभी भी चेंज होता है, तो हमें ऑर्गेनाइजेशन भी ऐसा फ्लेक्सिबल बनाना चाहिए कि चेंजेस के मुताबिक हम भी चेंज हो सके। बहुत बार नई टेक्नोलॉजी आ गई, उसको अपनाने में एम्प्लॉयज़ को आती है बड़ी दिक्कत, तो ऐसे टाइम पे एम्प्लॉय को समझाना कि टेक्नोलॉजी क्यों इंपॉर्टेंट है, क्यों हमें अडेप्ट करनी चाहिए, ये मैनेजमेंट का काम है और ये इंश्योर करना कि चेंजेस के मुताबिक हम अपने ऑर्गेनाइजेशन को भी एडजस्ट कर पाए। ठीक है, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है अचीविंग पर्सनल ऑब्जेक्टिव्स। देखिए अच्छा मैनेजर वो होता है जो कंपनी के फायदे के साथ साथ एम्प्लॉयज का फायदा भी देखे। तो एम्प्लॉयज का फायदा किस में होता है कि उनको ग्रोथ मिले, उनका प्रमोशन हो, उनके काम को यहाँ पे पहचाना जाए, उनकी इज्जत हो, रेस्पेक्ट हो, तो ये भी एक मैनेजमेंट करता है। एम्प्लॉयज को मदद करता है ये समझने में कि क्या काम करने से वो अपने पर्सनल ऑब्जेक्टिव्स को भी यहाँ पे पूरा कर पाएंगे। ठीक है, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज है helps in the development of the society as well. अभी पीछे आपने यहाँ पे कुछ सोशल ऑब्जेक्टिव्स ऑफ मैनेजमेंट देखे, राइट। तो यहाँ पे सोसाइटी में एम्प्लॉयमेंट क्रिएट करना, उनको क्वालिटेटिव प्रोडक्ट्स प्रोवाइड करना, रीजनेबल प्राइस पे प्रोडक्ट्स देना, कहीं ना कहीं ये ओवरऑल सोसाइटी का भी डेवलपमेंट करता है। ठीक है, चलिए आगे जाते हैं नेक्स्ट पे जो कि है मैनेजमेंट एज साइंस।
देखिए बेटा, अभी यहाँ पे मैं कंपेयर कर रही हूँ that is nature of management, management as an art, science and profession. तो हमें प्रूफ करना है कि मैनेजमेंट आर्ट साइंस प्रोफेशन है या नहीं है। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, तो different characteristics of science, art and profession के साथ मैनेजमेंट को मैच करके देखते हैं कि क्या ये कैरेक्टरिस्टिक्स मैनेजमेंट में प्रेजेंट है या नहीं है। अब साइंस की अगर बात करें तो साइंस के कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स जैसे सिस्टमैटिक बॉडी ऑफ नॉलेज, अब ये कैरेक्टरिस्टिक्स मैनेजमेंट में प्रेजेंट है क्योंकि मैनेजमेंट के लिए भी डिफरेंट इंस्टीट्यूट्स है, बुक्स है जिसको आप पढ़ के यहाँ पे डिफरेंट मैनेजमेंट की डिग्रीज करके इस प्रोफेशन में जा सकते हो। तो आप कह सकते हो कि चलो पहली कैरेक्टरिस्टिक्स यहाँ पे प्रेजेंट है। सेकेंड कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ साइंस ये है कि साइंस का कोई भी प्रिंसिपल जो हम बनाते हैं वो रिपीटेड एक्सपेरिमेंट्स और ऑब्जर्वेशन के बाद बनाया जाता है। अब मैनेजमेंट के भी जो भी प्रिंसिपल्स बनाए गए, यस, उसके पीछे भी बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स और ऑब्जर्वेशन किए गए, लेकिन मैनेजमेंट की अगर बात करें तो management always deals with human behaviour. तो मैनेजमेंट बेटा यहाँ पे अगर ह्यूमन बिहेवियर के साथ डील करता है तो उसके ऊपर आप कांस्टेंट तो एक्सपेरिमेंट्स नहीं कर सकते और हर टाइम हो सकता है कि रिजल्ट थोड़ा सा डिफरेंट आए, और इसीलिए ये जो प्रिंसिपल है ये पार्शियली प्रेजेंट है, मतलब कुछ कुछ हद तक है, कुछ हद तक नहीं है। ठीक है, लास्ट जो यहाँ पे फीचर ऑफ साइंस है कि साइंस की हमेशा यूनिवर्सल वैलिडिटी होती है। जैसे एच टू ओ वाटर अगर इंडिया में है, यूएसए में भी H two O is water. But यहाँ पे अगर मैनेजमेंट की बात करूँ तो बेटा मैनेजमेंट प्रिंसिपल्स की जो वैलिडिटी है, जो एप्लीकेशन है, यहाँ पे अगेन वो डिपेंड करता है ऑन ह्यूमन बिहेवियर। ठीक है, और इसीलिए सिचुएशन टू सिचुएशन इसकी जो एप्लीकेबिलिटी है और जो रिजल्ट है that might change, and that is why we say कि ये जो प्रिंसिपल है भाई साहब ये मैनेजमेंट में प्रेजेंट नहीं है। तो एक प्रिंसिपल पूरा प्रेजेंट है या एक फीचर पूरा प्रेजेंट है, एक फीचर थोड़ा बहुत प्रेजेंट है, एक फीचर प्रेजेंट ही नहीं है। एंड हेंस कंक्लूजन क्या आता है कि अगर मैं बेटा मैनेजमेंट की बात करूं, अगर मैं मैनेजमेंट की बात करूं तो मैनेजमेंट, ठीक है चलिए हम अच्छे से लिख देते हैं यहाँ पे, management is not exact science but inexact or social science.
ठीक है, तो एग्जैक्ट या तो प्योर साइंस मैनेजमेंट नहीं है, बट इनएग्जैक्ट या सोशल साइंस की बात करें तो यस मैनेजमेंट है। ठीक है, नेक्स्ट हम यहाँ पे कंपैरिजन करेंगे मैनेजमेंट का आर्ट के साथ। अब आर्ट की बात करें तो आर्ट के सारे जो फीचर्स है वो मैनेजमेंट में प्रेजेंट है। सिस्टमैटिक बॉडी ऑफ नॉलेज है मैनेजमेंट, वहाँ पे उसके जो बुक्स है, इंस्टीट्यूट्स है, वहाँ पे फॉर्मल डिग्रीज होती है, पर्सनलाइज एप्लीकेशन है। हर एक मैनेजमेंट का, हर एक मैनेजर का काम करने का तरीका अलग है, भले उन्होंने सेम चीज़ों को सीखा है। Based on practice and creativity है। अगर आप एक अच्छे मैनेजर बनना चाहते हो, अगर आप अच्छे क्विक डिसीजन लेना चाहते हो, तो इसके लिए एक्सपीरियंस, एक्सपर्टाइज, प्रैक्टिस की ज़रूरत होती है। तो आप कह सकते हो कि all the features of art are present in management. ठीक है, तो इसके लिए management is the art of getting things done from others. Simple सी बात। तो क्या मैनेजमेंट साइंस है? हाँ है, बट कौन सा साइंस है? वो एक इनएग्जैक्ट या तो सोशल साइंस है। क्या मैनेजमेंट आर्ट है? एब्सोल्युटली है। मैनेजमेंट को the art of getting things done from others भी कहा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट पे जाते हैं। अब यहाँ पे मैनेजमेंट को कंपेयर किया जाएगा विद प्रोफेशन। मैनेजमेंट और प्रोफेशन को अगर हम कंपेयर करें तो पहला जो फीचर ऑफ प्रोफेशन है कि भाई साहब प्रोफेशन में एक well defined body of knowledge होती है, वो मैनेजमेंट में भी होती है। यहाँ पे भी प्रॉपर थियोरी बुक्स होती है, उसके प्रॉपर सब्जेक्ट्स होते हैं, इंस्टीट्यूट्स होते हैं, डिग्री ले सकते हो। जैसे डॉक्टर बनने के लिए डिग्री चाहिए, वैसे ही एमबीए की डिग्री होती है मैनेजमेंट के लिए। तो इन दिस केस यस, ये वाला जो फीचर है वो प्रेजेंट है। ठीक है, सेकेंड फीचर है कहीं ना कहीं प्रोफेशन में रेस्ट्रिक्टेड एंट्री होती है। अभी कोई भी व्यक्ति सीए नहीं बन सकता, उसके लिए आईसीएआई की सीए की डिग्री चाहिए। कोई भी व्यक्ति डॉक्टर नहीं बन सकता, बट कोई भी व्यक्ति मैनेजर बन सक-, बन सकता है। देखिए, जरूरी नहीं है कि अगर आपको मैनेजर बनना है तो उसके लिए मैनेजर की जो डिग्री होती है, जैसे एमबीए है, बीबीए है, बीएमएस है, एमएमएस है, ये होनी ही चाहिए। अभी तक ऐसा कोई भी कंपल्शन हर एक ऑर्गेनाइजेशन में नहीं आया है। बहुत ऐसे लोग हैं जिनके पास मैनेजमेंट डिग्री ना होते हुए भी वो मैनेजरियल पोजीशन पे है। तो फिलहाल ये जो फीचर है वो यहाँ पे मैनेजमेंट में प्रेजेंट नहीं है। ठीक है, उसके बाद जो नेक्स्ट है प्रेजेंस ऑफ प्रोफेशनल एसोसिएशन। जैसे यहाँ पे जो लॉयर्स होता है ना, तो लॉयर्स के लिए एक एसोसिएशन होता है जिसको कहते हैं बार काउंसिल ऑफ इंडिया। वैसे ही डॉक्टर्स का होता है, सीए के लिए आईसीएआई है, बहुत सारे ऐसे प्रोफेशनल एसोसिएशंस होते हैं जो इन प्रोफेशनल्स के लिए कायदे कानून, एथिकल कोड ऑफ कंडक्ट बनाना, क्या कर सकते हैं क्या नहीं कर सकते हैं, ये डिसाइड करना, ये होता है। ऐसा कोई भी professional association all over India पे अभी तक मैनेजमेंट के लिए नहीं है जिसमें हर एक मैनेजर हिस्सा है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट है existence of ethical code. Again ये एथिकल कोड कौन बनाते हैं बेटा? ये जो प्रोफेशनल एसोसिएशंस होते हैं वो अपने मेंबर्स के लिए एथिकल कोड बनाते हैं। एथिकल कोड मतलब क्या? डूज एंड डोंट्स, कि अब हम क्या कर सकते हैं क्या नहीं कर सकते, राइट right? तो ऐसे केस में ऐसा कोई भी एथिकल कोड मैनेजमेंट के लिए बिल्कुल नहीं है, ठीक है। चलिए आगे जाते हैं नेक्स्ट पे जो कि है सर्विस मोटिव। अब देखिए कोई भी प्रोफेशनल की बात करिए, चाहे वो टीचर हो, चाहे वो डॉक्टर हो, चाहे वो चार्टर्ड अकाउंट हो, चाहे वो लॉयर हो, एट द एंड वो अपनी एक्सपर्टाइज सर्विस यहाँ पे देता है। तो उनका मेन काम होता है to serve the people, to serve their clients. But business की बात करें तो उनका यहाँ पे मोटिव प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन भी हो सकता है। एंड हेंस अगेन ये जो फीचर ऑफ प्रोफेशन है वो मैनेजमेंट में नहीं प्रेजेंट है। तो यहाँ पे आप क्या कंक्लूड कर सकते हो कि देखिए मेजॉरिटी जो फीचर्स ऑफ प्रोफेशन है वो यहाँ पे आपको मैनेजमेंट में नहीं दिख रहे, आज तो नहीं है बट कल उठ के आ सकते बिल्कुल है। तो मैनेजमेंट एक प्रोफेशन है क्या? नहीं है, but management is on the path of becoming a profession. In future management profession भी बन सकता है, फिलहाल नहीं है, ठीक है। तो management is a science, but कौन सा इनएग्जैक्ट या तो social science. Management is an art, the art of getting things done from other. But क्या मैनेजमेंट प्रोफेशन है? भाई नहीं है, but on the path of becoming a profession absolutely है, ठीक है। चलिए आगे जाते हैं नेक्स्ट पेज जो कि है लेवल्स ऑफ मैनेजमेंट। अब कोई भी कंपनी की बात करें तो यहाँ पे हर एक कंपनी में जो मैनेजमेंट होता है उनको हम तीन लेवल्स में क्लासिफाई करते हैं। कौन से तीन लेवल? तो सबसे पहले आता है आपका टॉप लेवल। अब देखिए टॉप लेवल में हर वो व्यक्ति आता है जिसके पास यहाँ पे मैक्सिमम अथॉरिटी होती है, जिसके पास मैक्सिमम डिसीजन मेकिंग पावर या मैक्सिमम यहाँ पे अथॉरिटी होती है। कंपनी का CEO, CFO, managing director, general manager, सारे लोग, मतलब सीओओ, ठीक है, सीटीओ, ये सारे लोग जो है कहीं ना कहीं कंपनी के टॉप लेवल मैनेजमेंट में आता है। कंपनी के लिए प्लान्स बनाना, पॉलिसीज बनाना, स्ट्रेटेजीज डिजाइन करना, कंपनी की प्रॉफिटेबिलिटी डिसाइड करना, कंपनी कैसे सर्वाइव करेगी उसकी जिम्मेदारी, ये सारी चीजें टॉप लेवल पे होता है, ठीक है। टॉप लेवल के अंडर जो डिपार्टमेंटल हेड्स होते हैं, अब हम एक ऑर्गेनाइजेशन को छोटे-छोटे डिपार्टमेंट्स में कन्वर्ट करते हैं या तो छोटे छोटे डिपार्टमेंट्स में बांटते हैं, जैसे marketing department, finance department and so on. तो ये जो सारे डिपार्टमेंटल हेड्स होते हैं जो इन टॉप लेवल एग्जीक्यूटिव्स के अंदर काम करते हैं, इनको यहाँ पे क्या कहते हैं, मिडिल लेवल मैनेजमेंट कहते हैं। जनरली इसमें सारे जो डिपार्टमेंटल हेड्स होते हैं, ठीक है, वो आता है, जैसे मार्केटिंग का मैनेजर है, ऑपरेशंस का मैनेजर है, फाइनेंस का मैनेजर है एंड सो ऑन। तो जनरली ये जो डिपार्टमेंटल मैनेजर्स होते हैं सारे यहाँ पे मिडिल लेवल मैनेजमेंट में आते हैं। इनका मेन काम क्या होता है कि टॉप लेवल ने जो भी प्लान्स एंड पॉलिसीज बनाए उसको समझ के अकॉर्डिंगली उसके ऊपर काम करना, अपने अपने डिपार्टमेंट के लिए रिक्रूटमेंट करना, अपने डिपार्टमेंट के लोगों को काम देना, वो काम कर रहे हैं कि नहीं ये देखना, ये इंश्योर करना। काम करते वक्त अगर कहीं पे भी लग रहा है कि उनकी एफिशिएंसी कम हो रही है, वो डीमोटिवेट हो रहा है, तो उनको मोटिवेटेड रखना। तो बेसिकली इनको अपने डिपार्टमेंट के ऊपर मेन फोकस करना होता है। हर एक मैनेजर जब अपने डिपार्टमेंट से टारगेट टास्क पूरा करके लेते हैं तभी कंपनी का ओवरऑल गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव्स पूरा हो सकता है। उसके अंडर जो लेवल ऑफ मैनेजमेंट आता है उसको हम यहाँ पे सुपरवाइजरी लेवल या तो ऑपरेशनल लेवल या तो लोअर लेवल कहते हैं, ठीक है। यहाँ पे हर वो व्यक्ति आता है जो डायरेक्टली एम्प्लॉइज के साथ कनेक्टेड होता है, जैसे फैक्ट्री का सुपरवाइजर हो गया, कोई सेक्शन का ऑफिसर हो गया, कोई सुपरिटेंडेंट हो गया, ये सारे लोग यहाँ पे लोअर लेवल या तो ऑपरेशनल लेवल मैनेजमेंट में आता है, ठीक है। और इनके जो पिरामिड का बेस होता है ना, इनके अंडर जो लोग होते हैं, ठीक है, वो सारे कौन होते हैं, तो आपके एम्प्लॉइज। याद रखिएगा ये लेवल्स ऑफ मैनेजमेंट में नहीं आते क्योंकि इनके पास कोई भी authority, power to make decision नहीं होता, कोई भी मैनेजमेंट एक्टिविटी में ये हिस्सा नहीं लेते, इनका काम एक ही होता है, काम को करना, राइट। अब इस लेवल की बात करूं तो कौन टॉप लेवल में है, कौन मिडिल में है, कौन लोअर में है, ये कैसे डिसाइड होता है? तो ये डिसाइड करने के लिए सबसे बेसिक चीज है जो आप कंसिडर करते हो वो है आपका authority, that is power to take decisions, ठीक है। याद रखिएगा अथॉरिटी ऑलवेज फ्लोज डाउनवर्ड्स। इसका मतलब बेटा क्या, तो देखिए सबसे जो टॉप लेवल है उनके पास मैक्सिमम अथॉरिटी है, उसके बाद मिडिल के पास है, उसके बाद लोअर। तो जैसे जैसे पिरामिड में आप नीचे आते जाओगे वैसे वैसे यहाँ पे जो अथॉरिटी है वो कम होते जाएगी, पावर टू टेक डिसीजन कम होते जाएगा, इसीलिए अथॉरिटी फ्लोज ज़ुइक डाउनवर्ड्स, ठीक है। नेक्स्ट जो है दैट इज अकाउंटेबिलिटी, ठीक है। इसको यहाँ पे आंसरिंग भी कहते हैं। देखिए अकाउंटेबिलिटी का मतलब क्या, अब टॉप लेवल ने मिडिल लेवल को अगर कोई काम दिया, कोई जिम्मेदारी दी, तो वो काम को पूरा करने के लिए उनको अथॉरिटी भी दिया, बट काम पूरा नहीं हुआ तो भाई वो जिम्मेदार है, उनको जवाब देना पड़ेगा कि क्या हो गया, क्यों काम नहीं हुआ, क्या दिक्कत आई। That is accountability. याद रखिएगा जो अकाउंटेबिलिटी होती है इट ऑलवेज फ्लोज अपवर्ड्स। क्यों अपवर्ड्स? क्योंकि लोअर लेवल जो है वो मिडिल लेवल को, अरे आप अपने बॉस को ही जवाब दोगे ना, आपका जूनियर आके आपको थोड़ी पूछेगा कि ये काम क्यों नहीं हुआ सर, नहीं। तो you are answerable to your boss और योर सुपीरियर, ठीक है। जैसे लोअर लेवल आंसरेबल है मिडिल लेवल को, मिडिल लेवल आंसरेबल, आंसरेबल है टॉप लेवल को, टॉप लेवल किसी को आंसरेबल नहीं है। तो अकाउंटेबिलिटी फ्लोज अपवर्ड्स, ठीक है। तो ये चीज हमेशा याद रखना, ठीक है। चलिए आगे जाते हैं नेक्स्ट पे, that is the functions of management. ये फंक्शंस ऑफ मैनेजमेंट याद रखने के लिए एक बहुत ही सिंपल मैंने आपको यहाँ पे निमोनिक दिया था जो आपको याद रखना है, जो क्या था, P O S D C. क्या निमोनिक दिया था मैंने आपको, P O S D C, ठीक है। तो यहाँ पे अगर फंक्शंस ऑफ मैनेजमेंट की बात करें तो हर एक मैनेजमेंट को या हर एक कंपनी के मैनेजमेंट को फाइव इंपॉर्टेंट फंक्शंस यहाँ पे निभाने होते हैं। सबसे पहला या तो प्राइमरी फंक्शन यहाँ पे आपका कौन सा आता है, तो उसको हम यहाँ पे कहते हैं प्लानिंग, ठीक है। तो आप कह सकते हो कि प्लानिंग जो है प्राइमरी या तो फर्स्ट फंक्शन ऑफ मैनेजमेंट है। तो प्लानिंग क्या होता है? Deciding in advance what to do, when to do, how to do and who is to do. Planning को हम हमेशा फ्यूचरिस्टिक कहते हैं, कल के टारगेट को लेके। अब देखिए कंपनी ने गोल्स और ऑब्जेक्टिव सेट कर दिए, टारगेट सेट कर दिया, लेकिन उसको अचीव कैसे करेंगे, तो उसके लिए एक प्लान बनाया जाता है कि कल ऐसे करेंगे, उसके बाद ये करेंगे, वैसा करेंगे, ये करेंगे। That is planning. हमेशा ये फ्यूचरिस्टिक होता है, क्या करोगे, कब करोगे, कैसे करोगे, कौन करोगे, इसको एडवांस में डिसाइड करना। प्लानिंग हो जाने के बाद हम नेक्स्ट फंक्शन ऑफ मैनेजमेंट पे जाते हैं जो कि है ऑर्गेनाइजिंग। ऑर्गेनाइजिंग की बात करूं तो यहाँ पे रिसोर्सेज को अरेंज करना प्लस ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर डिसाइड करना, ठीक है बेटा। देखिए क्या होता है रिसोर्सेज अरेंज करना या तो क्या होता है ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर बनाना। सबसे पहली चीज, जब भी हम एक कंपनी को बनाते हैं तो उस कंपनी को डिफरेंट छोटे-छोटे डिपार्टमेंट्स में डिवाइड करते हैं। Marketing department, finance department, management department, या तो मार्क, uh, आप कह सकते हो production department, human resource department and so on. तो ये डिपार्टमेंट्स को डिवाइड करना, उसका मैनेजर कौन होगा, उसका असिस्टेंट मैनेजर कौन होगा, ये जो पूरा हम स्ट्रक्चर तैयार करते हैं ना, इसको कहते हैं ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर। और साथ ही साथ कोई भी काम को करने के लिए बेटा रिसोर्सेज लगता है। अगर बिल्डिंग बनानी है तो उसके लिए सीमेंट, सलिया, लोग, सब चीजें लगेगी। तो इन चीजों को अरेंज करना, ये सारी चीजें बेटा यहाँ पे ऑर्गेनाइजिंग में आती है।
बट जब रिसोर्सेज की बात करें तो यहाँ पे कभी भी आप ह्यूमन रिसोर्स को नहीं भूल सकते। कंपनी खड़ी कर दी, पैसा आ गया, रिसोर्सेज आ गए, लेकिन काम करेगा कौन? तो कंपनी में लोग जो होते हैं, एम्प्लॉय जो होते हैं, वही तो एक्चुअल काम करेंगे। तो यहाँ पे बेस्ट ऑफ द एम्प्लॉयज को ढूंढ के लाना, ठीक है, finding the right person for the right job, ठीक है। तो right person for the right job को फाइंड करना, बेस्ट ऑफ द कैंडिडेट से एम्प्लॉयज को यहाँ पे ढूंढ के जो ऑर्गेनाइजेशन की वेकेंट पोजीशन से उनको फिल करना, ये काम कौन करता है? स्टाफिंग। अब रिसोर्सेस आ गए, लोग भी आ गए, लेकिन आपको लोगों को यहाँ पे काम देना होगा। अब एम्प्लॉयज आ गए तो उनको पता तो होना चाहिए उनको क्या काम करना है, कैसे करना है। तो यहाँ पे अगर डायरेक्टिंग की बात करें तो डायरेक्टिंग क्या करता है? डायरेक्टिंग इनिशिएट्स एक्शन, ठीक है। तो यहाँ पे लोग आ गए, उनको बताना कि ठीक है आपका ये काम है, इसको आपको ऐसे करना है, तो ये वर्क अलोकेट करना, प्लानिंग के ऊपर काम को शुरू करना, दैट इज डायरेक्टिंग, ठीक है। जनरली मैनेजर से इंस्ट्रक्शंस देते हैं अपने एम्प्लॉयज को और अकॉर्डिंगली वो काम की शुरुआत करते हैं। बट काम की शुरुआत हो गई, ये चेक करना कि भाई काम क्या एज पर प्लान हो रहा है या नहीं। तो कंट्रोलिंग का काम क्या होता है? To ensure things are done as per plans, ठीक है। तो यहाँ पे फर्स्ट फंक्शन में आपने प्लान्स को बना दिया, डायरेक्टिंग करते वक्त आपने लोगों को उनका काम बता दिया। तो कंट्रोलिंग का काम क्या है कि ये देखना कि क्या लोग प्लान के मुताबिक काम कर रहे हैं, अगर नहीं कर रहे तो क्यों, ये पता करके उसको करेक्ट करना, सो that हम प्लान्स को फॉलो करें और एंड में the chances of achieving goals and objectives यहाँ पे इंक्रीज हो जाए, ठीक है। चलिए आगे जाते हैं नेक्स्ट पे, जो कि अ वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, कोऑर्डिनेशन, जिसको एसेंस ऑफ मैनेजमेंट भी कहते हैं। ये देखिए कोऑर्डिनेशन एसेंस ऑफ मैनेजमेंट क्यों है? क्योंकि कोऑर्डिनेशन एक ऐसा फंक्शन है जो हर एक लेवल ऑफ मैनेजमेंट पे, हर एक डिपार्टमेंट पे, हर एक एक्टिविटी में प्रेजेंट होता है। कोऑर्डिनेशन का काम क्या है? तो सारा जो काम ऑर्गेनाइजेशन में हो रहा है, अब देखिए ऑर्गेनाइजेशन में इतने सारे लोग हैं, इतने सारे डिपार्टमेंट्स हैं, तो सब अपना अपना काम कर रहे हैं, बट एंड में तो हमारा फोकस है कंपनी का गोल। तो कोऑर्डिनेशन ये इंश्योर करता है कि सारे लोग मिलकर एक दूसरे से कोऑर्डिनेट करके एक्टिविटी सिंक्रोनाइज करके काम करें कि एंड में कंपनी के गोल्स अचीव हो जाए, कोई भी यहाँ पे कंफ्यूजन क्रिएट ना हो। कुछ इंपॉर्टेंट फीचर्स ऑफ कोऑर्डिनेशन की बात करूं तो सबसे पहली चीज होती है इंटीग्रेट्स ग्रुप एफर्ट्स। हर एक व्यक्ति अपना अपना काम कर रहा है, मुझे डायरेक्टिंग के वक्त एक काम दे दिया, मैं वही काम करूंगी, आपको जो काम दिया वही काम करो।
बट एंड में एज अ ग्रुप ही तो हम टारगेट को अचीव कर पाएंगे। तो ये कोऑर्डिनेशन ध्यान में रखता है कि हम सब भले अपना अपना काम करें बट कोऑर्डिनेट करके करें कि साथ में ग्रुप में मिलकर हम टारगेट्स को अचीव कर सके। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट फीचर यहाँ पे क्या है कि यूनिटी ऑफ एफर्ट्स बहुत इंपॉर्टेंट है। ए भाई मैं मेहनत कर रही हूँ इस रास्ते, आप मेहनत कर रहे हो इस रास्ते, तो कोई कहीं नहीं पहुंचेगा। हम सब यहाँ पे यूनिट में एक ही डायरेक्शन में मूव हो, ये कोऑर्डिनेशन इंश्योर करता है। ये सबको अपने अपने रास्ते नहीं जाना है, सबको एक ही रास्ते में towards the goals of the company चलना है। ठीक है, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट फीचर क्या है कि कोऑर्डिनेशन एक कंटिन्यूअस प्रोसेस है। ये हर एक फंक्शन ऑफ मैनेजमेंट में, हर एक लेवल ऑफ मैनेजमेंट में कोऑर्डिनेशन चाहिए। तो आप प्लानिंग कर रहे हो तब भी कोऑर्डिनेशन है, ऑर्गेनाइजिंग कर रहे हो तब की कोऑर्डिनेशन की प्रेजेंस है, हर एक फंक्शन हर एक लेवल में है और इसीलिए ये एक कंटिन्यूअस प्रोसेस है जो throughout the planning, organising, directing, controlling हर एक फंक्शन में प्रेजेंट होता है। ठीक है, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट फीचर क्या है कि ये परवेसिव है। Like I said, all levels, all departments, all functions, हर जगह बेटा कोऑर्डिनेशन की ज़रूरत है। इसके बिना कोई भी ऑर्गेनाइजेशन सक्सेसफुल नहीं बन सकता, तभी वो परवेसिव है, इट इज प्रेजेंट एवरीवेयर। ठीक है, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज क्या है, रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ ऑल मैनेजर्स। देखिए हर एक डिपार्टमेंट के मैनेजर की जिम्मेदारी है कि वो बाकी डिपार्टमेंट्स के साथ कोऑर्डिनेट करके यहाँ पे काम करे, क्योंकि एक अकेला डिपार्टमेंट कभी भी कंपनी के गोल्स को अचीव नहीं कर सकता। तो हर एक डिपार्टमेंट के मैनेजर को दूसरे डिपार्टमेंटल मैनेजर्स के साथ कोऑर्डिनेशन बनाए रखना होता है। लास्ट फीचर यहाँ पे क्या है कि ये एक डेलिबरेट फंक्शन है। डेलिबरेट मतलब क्या, हर मैनेजर, हर व्यक्ति कोऑर्डिनेशन करता है, करना चाहता है, क्योंकि कोऑर्डिनेशन के बिना यहाँ पे कोई भी ग्रुप गोल्स को अचीव नहीं किया जा सकता, कोई भी कंपनी सक्सेसफुल नहीं बन सकती। तो कोऑर्डिनेशन करना हर एक व्यक्ति चाहता है और वो उसको करता है। ठीक है, कुछ यहाँ पे इंपॉर्टेंस ऑफ कोऑर्डिनेशन को देखते हैं। बेटा देखिए इंपॉर्टेंस की बात करें तो सबसे पहले अगर कंपनी ग्रो करती है, ठीक है, कंपनी ग्रो करेगी तो उनकी जो एम्प्लॉयज की स्ट्रेंथ है, ठीक है, मतलब क्या कि नंबर ऑफ जो एम्प्लॉयज है वो भी बेटा इंक्रीज होंगे। जैसे जैसे एम्प्लॉयज इंक्रीज होंगे, कंफ्यूजन होना, केओस होना, कौन क्या कर रहा है ये ना पता होना, इसके चांसेस ज्यादा है। अगर कोऑर्डिनेशन सही से है तो चाहे कंपनी कितनी भी ग्रो कर लो, ये दिक्कत नहीं आती। नेक्स्ट इंपॉर्टेंस यहाँ पे क्या है कि कोऑर्डिनेशन में जो फंक्शनल डिफरेंशिएशन होता है, अब देखिए मैं तो यहाँ पे कंपनी को डिवाइड कर देती हूँ into marketing department, देन मैंने बना दिया फाइनेंस डिपार्टमेंट, देन मैंने बना दिया production department and so on. ठीक है, तो हर एक डिपार्टमेंट अपना अपना काम, अपना अपना टास्क, अपने अपने ऑब्जेक्टिव को लेकर यहाँ पे ध्यान देता है। लेकिन कंपनी के ओवरऑल गोल्स का क्या? तो कोऑर्डिनेशन इंश्योर करता है कि आप अपने डिपार्टमेंटल टास्क के साथ कंपनी के ओवरऑल गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव्स पे यहाँ पे फोकस करो। ठीक है, नेक्स्ट इंपॉर्टेंस क्या है कि स्पेशलाइजेशन। देखिए स्पेशलाइजेशन की अगेन हम बात करें तो जैसे मैंने अगर मार्केटिंग डिपार्टमेंट में काम करा है तो मैं हमेशा यहाँ पे मार्केटिंग करते आ रही हूँ, ठीक है, बट कोऑर्डिनेशन यही स्पेशलाइजेशन को बेनिफिट के तौर पे कंपनी को देता है कि भले आप मार्केटिंग का ही काम कर रहे हो बट बाकी डिपार्टमेंट्स के साथ कोऑर्डिनेट करके करो कि आप अपना काम अच्छे से कर भी पाओ और कंपनी के यहाँ पे गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव्स भी अचीव हो सके। And hence we say coordination is the essence of management, because without coordination an organization cannot survive, cannot become successful. ठीक है, तो इसी के साथ जो चैप्टर वन का Concept Mapping सेशन है वो खत्म होता है। आई रियली होप कि ये जो क्विक फटाफट रिवाइज किया ये आपके लिए यहाँ पे फायदेमंद रहा होगा। कोई भी अगर आपको डाउट है या कोई भी कंसेप्ट है जिसमें आप क्लैरिटी चाहते हो तो भाई कमेंट सेक्शन हमेशा आपके लिए ओपन है, ठीक है, और हम आपके कमेंट्स बिल्कुल बिल्कुल यहाँ पे पढ़ते हैं। ठीक है, दोबारा जरूर मिलेंगे, बट तब तक के लिए bye bye and have a nice day.